Hello friends, welcome to the Success Kendra. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बिहार होमगार्ड एग्जाम के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 11 को कवर करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने सेट नंबर 1 से लेकर के 10 तक को ऑलरेडी कवर कर लिया था, तो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक जो है सभी वीडियो का आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। फ्रेंड्स, इस प्रैक्टिस सेट में हम लोग history, polity, geography, economics, general science, current affairs, Hindi और इंग्लिश के प्रश्नों को कवर करते हैं। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी बिहार होमगार्ड से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन है कि मत देने का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में आता है, यानी कि वोट देने का अधिकार जो है यह संविधान के किस अनुच्छेद में आता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स। संविधान के भाग 15 में, संविधान के किस भाग में, भाग 15 में अनुच्छेद 324 से लेकर के 329 तक में जो है निर्वाचन से संबंधित उपबंध दिया गया है, ठीक है। और ये जो वोट देने का अधिकार है यह अनुच्छेद 326 में है, ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है, यानी कि मुख्य चुनाव आयुक्त, याद रखिएगा सुनील अरोरा हैं। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर जो है कमेंट करके आप लोग जरूर बता दीजिएगा। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, पृथ्वी दिवस जो है प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल के दिन मनाया जाता है। विश्व जल दिवस जो है 22 मार्च के दिन प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। 22 मई के दिन याद रखिएगा जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, तो सबको आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एस्कॉर्बिक अम्ल किस विटामिन का नाम है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, विटामिन सी को जो है एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। विटामिन सी को एस्कॉर्बिक अम्ल के नाम से जाना जाता है। विटामिन ए को रेटिनॉल कहा जाता है, विटामिन बी को थायमिन कहा जाता है, विटामिन डी को क्या कहा जाता है, कैल्सीफेरॉल कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स, भारत में प्रत्यावर्ती धारा यानी कि अल्टरनेटिंग करंट एसी का मान कितना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत में एसी का जो मान है वो 50 हर्ट्ज है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, एसी को डीसी में कौन कन्वर्ट करता है, तो ये करता है रेक्टिफायर, ठीक है, याद रखिएगा कौन करता है, रेक्टिफायर करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान में कुल कितने भाग हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारतीय संविधान में कुल 22 भाग हैं। अगर अनुसूचियां पूछी जाए तो 12 अनुसूचियां हैं, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स कि बिहार का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? 2011 की जनगणना के अनुसार पूछा गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, न्यूनतम जनसंख्या वाला जो जिला है वो कौन सा जिला है? वो शेखपुरा है। सबसे अधिक अगर बात करें तो वो पटना जिला है, याद रखिएगा। अगर हम बिहार की जनसंख्या की बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार तो आपको एग्जैक्ट आंकड़ा याद रखना है। मैं बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनिए, दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन, ठीक है, दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स कि ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2020 की महिला एकल विजेता कौन है? तो ये ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है फ्रेंड्स, यह वर्ष का पहला जो है टेनिस टूर्नामेंट है और आप कह सकते हैं कि पहला ग्रैंड स्लैम है यह वर्ष का। और महिला एकल का खिताब जो जीता था वो जीता था सोफिया केनिन ने। सोफिया केनिन जो है फ्रेंड्स ये अमेरिका की हैं। कहाँ की हैं? अमेरिका की हैं। अगर हम पुरुष एकल की बात करें तो पुरुष एकल का खिताब जो है नोवाक जोकोविच ने जीता था। नोवाक जोकोविच जो है सर्बिया के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि धातु जब अम्ल से प्रतिक्रिया करता है तो कौन सा गैस उत्पन्न होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। तो देखिए फ्रेंड्स, धातु जब अम्ल से प्रतिक्रिया करता है तो हाइड्रोजन गैस निकलता है। ऑप्शन नंबर डी जो है इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, हाइड्रोजन गैस। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि लोहे के गैल्वनीकरण यानी कि गैल्वेनाइजेशन में कौन सी धातु प्रयुक्त होती है? तो लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर जिंक का जो है परत चढ़ाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि नील दर्पण नामक पुस्तक किसने लिखी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो नील दर्पण को लिखा है दीनबंधु मित्र ने। और यह जो नाटक है, ये जो नील दर्पण, यह नाटक है, यह कब प्रकाशित हुआ था? तो ध्यान रखिएगा, इसको प्रकाशित किया गया था 1860 में, ठीक है, 1860 में इसको प्रकाशित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगर आंसर पता है तो आप लोग कमेंट करके आंसर बताते चलिए। एक सींग वाला गंडा किस राज्य में पाया जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स, एक सींग वाला गंडा के लिए काजीरंगा नेशनल पार्क जो है प्रसिद्ध है और काजीरंगा नेशनल पार्क जो है यह असम में है। Option number C correct answer हो जाएगा। एक सींग वाला गंडा किस राज्य में पाया जाता है? तो असम राज्य में। असम में काजीरंगा भी है और मानस भी है, ठीक है। मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? असम में है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्पादक और खाने के क्रम को क्या कहते हैं? जो भोजन का उत्पादन करते हैं यानी कि उत्पादक कहलाते हैं, और जो खाने का क्रम जो है, एक श्रृंखला जो चलता है उसको क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स उसको कहा जाता है खाद्य श्रृंखला, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा, खाद्य श्रृंखला कहा जाता है। फूड चैन जिसको आप अंग्रेजी में कह सकते हैं, फूड चैन कहा जाता है उसको, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 287 वाला अधातु तत्व कौन सा है। देखिए यहाँ पर अधातु तत्व क्लियर भी कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स देखिए 2, 8 और 7 यानी कि टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हैं, 17 हैं, और 17 किसके हैं, तो क्लोरीन के हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है सही आंसर हो जाएगा। ऑक्सीजन का कितना होता है, 8 होता है, नाइट्रोजन का 7 हो जाएगा, कार्बन का कितना होता है इलेक्ट्रॉन, 6 होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एच टू एस ओ फोर यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल है ये एच टू एस ओ फोर का एटॉमिसिटी कितना होता है। तो देखिए फ्रेंड्स एटॉमिसिटी के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ जितने भी इसमें एलिमेंट हैं उनका नंबर काउंट कर लीजिए। देखिए कितने इसमें ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन 4 है, सल्फर कितना है तो 1 है, उसके बाद अगर बात करें हाइड्रोजन कितना है तो 2 है, तो इसको जोड़ दीजिए 4 1 5 और 2 7, तो टोटल कितना एटॉमिसिटी हो गया इसका 7 हो गया। ध्यान रखिएगा किसी का भी पूछे जितना भी उसमें एलिमेंट है उनको जोड़ दीजिएगा, वहीं उसकी एटॉमिसिटी हो जाएगी। महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला पहला गुप्त शासक कौन सा था? तो फ्रेंड्स सबसे पहले गुप्त वंश के बारे में जानिए। गुप्त वंश की स्थापना जो है श्रीगुप्त ने किया था। किसने किया था? श्रीगुप्त ने किया था। गुप्त वंश का सबसे पहला प्रतापी शासक जो था वो चंद्रगुप्त प्रथम था, और चंद्रगुप्त प्रथम ने ही विक्रमादित्य की महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय जो था यह इसको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है, तो सर्वाधिक प्रसिद्ध विक्रमादित्य था ये। भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को कहा जाता है। सबको ध्यान रखना आपको। सही आंसर इस प्रश्न का जो है ऑप्शन ए हो जाएगा, चंद्रगुप्त प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि चंद्रयान टू का प्रक्षेपण किस यान से किया गया था? तो फ्रेंड सबसे पहले देखिए चंद्रयान टू का प्रक्षेपण किया कब गया था, ये प्रश्न आपकी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो देखिए इसका प्रक्षेपण जो है 22 जुलाई 2019 को किया गया था, 22 जुलाई 2019 को किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। और इसको जो है G S L V M K three M one से जो है प्रक्षेपित किया गया था। इसके रोवर का जो नाम है वो प्रज्ञान है, ठीक है, और लैंडर का ना, जो नाम है वो क्या है, विक्रम है। इसका भी नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और फ्रेंड्स कल मैंने एक क्वेश्चन का प्रश्न का जो है आंसर गलत बता दिया था। वर्तमान में नाबार्ड के चेयरमैन जो है ये गोविंदा राजालू चिंताला हैं। कल मैंने हर्ष भनवाला बता दिया था। तो देखिए हर्ष कुमार भनवाला जो थे इनसे पहले थे, अब हर्ष कुमार भनवाला नहीं है, अब गोविंदा राजालू चिंताला है, तो उसको सुधार लीजिएगा। बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितना प्रतिशत भाग वन आवरण है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान रखिएगा। वन सर्वे रिपोर्ट जो आया था, वन सर्वेक्षण रिपोर्ट कहिए, ये 2019 में प्रकाशित किया गया था और इस रिपोर्ट के अनुसार बिहार में 7.76% जो है वन आवरण है। ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन देखिए, ध्वनि तरंगे नहीं चल सकती हैं। और फ्रेंड्स इससे पहले हम लोगों ने सेट नंबर वन से लेकर के टेन तक को कवर किया था, तो अगर आपने नहीं देखा है तो देखिए यहाँ एक लिंक आ रहा होगा, उस लिंक पर क्लिक कीजिएगा इस आई बटन पर, और आप लोग सारे प्लेलिस्ट में जितने भी वीडियोज़ हैं एक से दस तक को देख लीजिएगा। तो देखिए ध्वनि तरंगे जो हैं ये निर्वात में जो है ट्रैवल नहीं कर सकती हैं। ठोस में ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है, उसके बाद द्रव्य में होती है, उसके बाद जो है गैस में, गैस में होती है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि नागी बांध बिहार के किस जिले में है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए नागी बांध जो है फ्रेंड्स यह बिहार के जमुई जिले में है। ये प्रश्न जो है बीपीएससी में पूछा गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बिहार फॉरेस्ट गार्ड में पूछा गया था, माफ़ कीजिएगा, बिहार फॉरेस्ट गार्ड में नागी बांध पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखिए कि जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल कौन बनाए गए हैं। One of the most important question for your exam, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल जो है, यानी कि पहले जो उपराज्यपाल थे, इससे पहले कौन थे, गिरीश चंद्र मुर्मू थे, ठीक है। और अब गिरीश चंद्र मुर्मू जो है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक बन गए हैं। तो ये प्रश्न तो एक ऐसे बन गया। और वर्तमान में जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा, ध्यान रखिएगा मनोज सिन्हा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद में वर्णित है। राष्ट्रपति पर महाभियोग जो है किस अनुच्छेद में वर्णित है। तो देखिए फ्रेंड्स आर्टिकल 52 जो है इसमें कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। आर्टिकल 61 जो है यही जो है राष्ट्रपति पर महाभियोग से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। आर्टिकल 60 जो है फ्रेंड्स यह राष्ट्रपति के शपथ से संबंधित है। अनुच्छेद तिरसठ जो है इसमें कहा गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा, तो सबको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि कालिदास किसके समकालीन थे। फ्रेंड्स वीडियो को अगर आपने अब तक नहीं लाइक किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए कालिदास जो थे फ्रेंड्स यह चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसको कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है, इसी के समकालीन थे। कालिदास, आर्यभट्ट, धन्वंतरी, ठीक है, धन्वंतरी ये भी जो थे किसके समकालीन थे? धन्वंतरी जो थे एक प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य थे और ये चंद्रगुप्त द्वितीय के समकालीन थे या फिर कहीं इनके दरबार में रहते थे। अगला क्वेश्चन देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस जो है प्रतिवर्ष 16 सितंबर के दिन मनाया जाता है। Option number D correct answer इसका हो जाएगा। क्वथनांक बढ़ाने पर दाब पर क्या असर पड़ता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। क्वथनांक बढ़ाया जाता है तो दाब भी बढ़ जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि होप मार्स मिशन किसने लॉन्च किया है? तो देखिए होप मार्स मिशन जो है मार्स मिशन को लॉन्च किया है यूएई, यानी कि यूएई का मतलब होता है यूनाइटेड अरब अमीरात, हिंदी में संयुक्त अरब अमीरात इसको कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। होप मार्स मिशन किसने किया है? यूएई ने लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन देखिए कि एस्पिरिन क्या है? तो देखिए फ्रेंड्स एस्पिरिन जो है एक एंटीपायरेटिक्स है। क्या है? एंटीपायरेटिक्स है। और यह जो होता है दर्द निवारक और ज्वर समक, ज्वर समक यानी कि जो बुखार होता है उसको ख़त्म करने में यह कार्य करता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए कि आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? तो देखिए फ्रेंड्स, आत्मीय सभा की स्थापना 1815 ईस्वी में राजा राम मोहन राय ने किया था। 1815 ईस्वी में किसने किया था? राजा राम मोहन राय ने किया था। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए कि मीर कासिम ने राजधानी कहाँ परिवर्तन किया था? तो देखिए पहले जो राजधानी थी बंगाल की वो थी ढाका में। तो देखिए मुर्शिद कुली खां जो था, मुर्शिद कुली खां ने ढाका से मुर्शिदाबाद राजधानी लाया और मुर्शिदाबाद से मुंगेर जो राजधानी बिहार के मुंगेर में ये लाया था मीर कासिम ने। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुर्शिदाबाद से मुंगेर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि हाइडेस्पीज का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए फ्रेंड्स, हाइडेस्पीज का युद्ध जो था यह सिकंदर और पोरस के बीच में लड़ा गया था, ठीक है। किस नदी के तट पर? तो झेलम नदी के तट पर, झेलम नदी के तट पर, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि संविधान के किस अनुच्छेद को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा है? तो यह आर्टिकल है 32। 32 में क्या है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। और इसी आर्टिकल 32 के तहत अगर आपकी मौलिक अधिकार की हनन होती है तो आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि उष्णकटिबंधीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? केवल आपसे पूछा जाए वन अनुसंधान संस्थान तो ये देहरादून हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आपसे यहाँ पूछा जा रहा है कि उष्णकटिबंधीय वन अनुसंधान संस्थान तो ये कहाँ पे है? जबलपुर मध्य प्रदेश में है, ध्यान रखिएगा, पूछा गया ये प्रश्न है। अगला क्वेश्चन देखिए, घरेलू रसोई गैस एलपीजी कनेक्शन किस योजना से संबंधित है? तो फ्रेंड्स यह जो एलपीजी कनेक्शन थी, जो गरीबी रेखा से नीचे के जो महिलाएं थी उनको ये कनेक्शन दिया जा रहा था, तो यह किस योजना के तहत था? तो ये था उज्ज्वला योजना। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, उज्ज्वला योजना। इसकी शुरुआत जो है 1 मई 2016 को की गई थी। कब की गई थी? 1 मई 2016 को उज्ज्वला योजना की शुरुआत की गई थी, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रेगर जॉन मेंडल ने किसका प्रतिपादन किया था? तो फ्रेंड्स ग्रेगर जॉन मेंडल जो हैं इन्होंने अनुवांशिकता का जो है प्रतिपादन किया था। रक्त समूह की खोज किसने किया था, यानी कि ब्लड ग्रुप का खोज, तो ब्लड ग्रुप का खोज किया था किसने, बताइए, कमेंट करके आप लोग बताइए, ब्लड ग्रुप का खोज किसने किया था? ठीक है, कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। चलिए मैं ही बता देता हूँ। उसके बाद कोशिका की खोज तो आप लोग बता ही सकते हैं, कोशिका की खोज किसने किया था। अगला क्वेश्चन देखिए कि बिहार ओलंपिक संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो फ्रेंड्स देखिए 2020 में नियुक्ति हुई है और ये बने हैं अब्दुल बारी सिद्दीकी। अगर हम नरेंद्र ध्रुव बत्रा की बात करते हैं तो ये भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष हैं, ठीक है, भारतीय ओलंपिक संघ के ये अध्यक्ष हैं नरेंद्र ध्रुव बत्रा। बिहार का पूछे तो अब्दुल बारी सिद्दीकी। अगला क्वेश्चन देखिए कि बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में पंकज त्रिपाठी को जो है नियुक्त किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 36 नंबर की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा जारी ease of doing business ranking में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बिहार को जो मिला है छब्बीसवां स्थान मिला है। ध्यान रखिएगा, पहले स्थान पर आंध्र प्रदेश है, दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए देश की पहली किसान रेल सेवा किन दो स्टेशनों के मध्य चलाई गई है? ये भी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये पहली जो किसान रेल सेवा है यह महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर तक चलाई गई। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, देवलाली से दानापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि डेट्रायट नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए फ्रेंड्स, यह डेट्रायट नगर जो है ये यूएसए में है और यह जो है ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए फेमस है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, डेट्रायट नगर जो है ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए फेमस है। हम्बनटोटा बंदरगाह किस देश में स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स, हम्बनटोटा बंदरगाह जो है यह श्रीलंका में है और श्रीलंका ने इसको लीज पर किसको दे दिया है? चीन को दे दिया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? रासायनिक परिवर्तन नहीं पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए कागज का जलना रासायनिक परिवर्तन है, दूध का खट्टा होना रासायनिक परिवर्तन है, कोयले का जलना रासायनिक परिवर्तन है। रासायनिक परिवर्तन का मतलब समझ जाइए पहले। देखिए अगर कोई चीज़ अपना दूसरा रूप बदलता है तो फिर से वह वापस उस रूप में नहीं आता है। देखिए अगर दूध खट्टा होना यानी कि दूध का फट जाना, तो दूध अगर फट जाता है तो क्या वो फट के फिर से दूध बन जाएगा? नहीं बनेगा। कोयला अगर जल गया तो फिर से कोयला बन जाएगा? नहीं बनेगा। कागज़ जल गया तो क्या फिर से कागज़ बन जाएगा? नहीं बनेगा। पानी उबलना, तो ये पानी उबलता है तो क्या बनता है? वेपर बनता है, वाष्प बनता है और ये फिर वापस जो जाता है वायुमंडल में ऊपर जाता है, फिर संघनित होता है और फिर पानी आ जाता है। तो ये हो सकता है, ये है ना, फिर से पानी बन गया, पानी बॉयल कीजिए, ये वाष्प बन के उड़ गया और फिर पानी बन के वापस से धरती पर आ गया। तो ये जो है रासायनिक परिवर्तन नहीं है, ठीक है, रासायनिक परिवर्तन नहीं है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि मध्यकर्ण यानी कि आपका बीच का जो कान है, कर्ण यहाँ लिखा गया है, में कौन सा हड्डी नहीं पाया जाता? तो आपसे बताया था मैं कि कान में तीन हड्डी पाई जाती है, मैलियस, इनकस और स्टेपस। एक कान में तीन हड्डी और दूसरे कान में भी तीन हड्डी, ये तीनों एक एक कान में पाई जाती हैं और फिर दूसरे कान में भी, तो टोटल छः हड्डियाँ जो हैं दोनों कान में पाई जाती हैं, ध्यान रखिएगा। हैमेट जो है ये कान की हड्डी नहीं है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए प्रकाश संश्लेषण किससे होता है? तो देखिए फ्रेंड्स, प्रकाश संश्लेषण जो है ये क्लोरोफिल में होता है, ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर इसका हो जाएगा। सूर्य को दीपक दिखाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो सूर्य को दीपक दिखाना यानी कि प्रसिद्ध व्यक्ति का परिचय देना, सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। महर्षि का संधि विग्रह क्या है? तो महाजोड़ ऋषि होता है, आप सभी को पता है, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। 45 नंबर देखिए, द्विज किसका जो है पर्यायवाची शब्द नहीं है, नहीं पूछा गया। देखिए द्विज का मतलब होता है पक्षी, ब्राह्मण, चंद्रमा, बादल जो है ये नहीं होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद आह्वान का विपर्यार्थक शब्द पूछा गया है, तो आह्वान का जो विपर्यार्थक शब्द उल्टा शब्द होता है वो विसर्जन होता है।
47 नंबर देखिए, ही ट्रेवल्स खाली स्थान है कार, तो he travels by a car, ठीक है, ध्यान रखिएगा travels by car. Next question देख लीजिए कि find the suitable adjective for the given word affection, इसका एडजेक्टिव बताना है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अफेक्शनेट, ठीक है, ध्यान रखिएगा अफेक्शनेट जो है सही एडजेक्टिव हो जाएगा अफेक्शन का। 49 नंबर देखिए, इट इज़ नॉट ईजी खाली स्थान है all people, it is not easy to please all people, सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बिल्कुल बेसिक इंग्लिश पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। के डब्ल्यू एच किसकी इकाई है, किलो वाट आवर जो है किसकी इकाई है, तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है वाट जो है पावर यानी कि शक्ति की इकाई है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए जीएसटी लागू करने वाला पहला राज्य जो है ये कौन सा है, तो जीएसटी भारत में कब लागू हुआ था, तो ध्यान रखिएगा 1 जुलाई 2017 को, ठीक है। जीएसटी लागू करने वाला विश्व का पहला देश पूछा जाए तो फ्रांस है। अगर राज्य पूछा जाए, देखिए यहाँ राज्य पूछा गया है तो ये असम है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि 9.8 किलोग्राम को आपको ग्राम में बदलना है, तो फ्रेंड्स आप लोग फटाफट इसको ग्राम में चेंज कीजिए और वीडियो को लास्ट में जो है अभी आप लोग इसमें कमेंट करके बता दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स अब आपका एग्जाम जो होना है वो चौबीस, चौबीस जनवरी को होना निर्धारित है, ठीक है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मैं आज ही दे दूंगा। सो अगर आपने अब तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, और इसका आंसर आप लोग अभी कमेंट करके बताइए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.